हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ईमेल रिकवरी के बारे में। अगर आप गूगल अकाउंट यानी कि जीमेल अकाउंट यूज़ करते हो फ्रेंड्स, तो ये यानी कि अपने जीमेल अकाउंट को सेफ रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये मेरा रिकमेंडेशन भी है, सजेशन भी है और वार्निंग भी है। अगर आप जीमेल अकाउंट यूज़ करते हो सो आपको रिकवरी में फ़ोन नंबर या फिर ईमेल आईडी दोनों को ऐड रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ताकि आपके फ़ोन के साथ में, आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप के साथ में कुछ भी दिक्कत हो जाए, कभी भी कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो आप अगेन किसी अदर डिवाइस में उसको रिकवर कर पाओ, यानी कि अपने जीमेल अकाउंट, गूगल अकाउंट को रिकवर कर पाओ फ्रेंड्स। और ये सारी चीज़ें अगर आपने की हुई है तो बहुत अच्छी बात, आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। अगर आपने ऐड नहीं किया हुआ है तो ये वीडियो आपको इन तक ज़रूर देखना है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ कि आपको रिकवरी में मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी कैसे ऐड करना है। तो सबसे पहले मोबाइल नंबर ऐड करने के लिए या फिर ईमेल आईडी ऐड करने के लिए रिकवरी ऑप्शन में आपको अपने जीमेल एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। जीमेल एप्लीकेशन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर राइट साइड में आपके नाम का एक आइकन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है, उसे हम बोलते हैं my profile. तो जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने सारे ईमेल आईडी यानी कि जीमेल अकाउंट शो हो जाएंगे जो आपने क्रिएट किए हुए हैं। सो, जिस जीमेल अकाउंट में आपको ऐड करना है यानी रिकवरी ऑप्शन में आपको मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी ऐड करना है, उस पर आप क्लिक कर लीजिए। जैसे आप क्लिक करेंगे तो वो ईमेल आईडी यानी कि वो जीमेल अकाउंट आपका सबसे ऊपर आ जाएगा। तो सबसे ऊपर जो जीमेल आईडी यानी कि ईमेल आईडी शो हो रहा है तो उस पर आप देखेंगे उसके नीचे लिखा हुआ है गूगल अकाउंट। सो उस गूगल अकाउंट पर आपको क्लिक करना है। गूगल अकाउंट पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके गूगल अकाउंट का सारे फीचर्स जितने भी होते हैं वो आपके सामने शो हो जाएंगे गूगल अकाउंट के, राइट। तो सबसे ऊपर आपका ईमेल आईडी शो हो रहा है, उसके नीचे आप देखेंगे कई सारे ऑप्शन हो रहे हैं और राइट साइड में अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो और भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो इसमें से एक ऑप्शन है फ्रेंड्स सिक्योरिटी। सो सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो हल्का सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। ये देखिए, ways we can verify it's you. तो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ रिकवरी फ़ोन और दूसरा लिखा हुआ है रिकवरी ईमेल, यानी कि फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी दोनों को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं फ्रेंड। तो रिकवरी फ़ोन में आपको फ़ोन नंबर ऐड करने के लिए इसी ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका गूगल अकाउंट यानी कि जीमेल अकाउंट ओपन हो जाएगा। आपको उसमें आपके ईमेल आईडी का वहाँ पे पासवर्ड मांगेगा। सो वो पासवर्ड जस्ट आपको फिल करना है। जैसे उस पासवर्ड को फिल करेंगे then आपके सामने ऑप्शन आएगा फ्रेंड। यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड फिल कर देता हूँ, जो भी मेरा पासवर्ड है।
सो, यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने पासवर्ड को एंटर कर दिया है। पासवर्ड को एंटर करने के बाद जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ऐड रिकवरी फ़ोन, तो आपको इस पर जस्ट क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो भी आ, मोबाइल नंबर है वो भी आपका यहाँ पे सेलेक्ट होगा, या फिर लिखा हुआ है use another number. For example आपको यूज़ अनदर नंबर यानी कि आपको दूसरा नंबर यहाँ पे ऐड करना है, तो यूज़ अनदर नंबर पे क्लिक करके आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको जो भी मोबाइल नंबर ऐड करना है आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करना है। मैं मोबाइल नंबर अपना फिल कर देता हूँ जो मुझे ऐड करना है फ्रेंड्स, राइट। उसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन आएगा ऐड, उस पर आपको क्लिक करना है। सो जैसे ही आप ऐड पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर ऐड हो जाएगा। अब यहाँ से आप बैक कर सकते हो, ओके। यहाँ से आप बैक कर दीजिए, एक दो बार आप बैक करेंगे आपका यहाँ पे बैक हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद ये देखिए आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर शो हो गया जो आपने ऐड किया था, यानी कि मैंने ऐड किया था। अब दूसरा ऑप्शन है रिकवरी ईमेल। रिकवरी ईमेल यानी कि ईमेल आईडी को ऐड करने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे। फिर से आपका वही प्रोसेस है, आपके ईमेल आईडी का यहाँ पे पासवर्ड मांगेगा, वो पासवर्ड आपको फिल करना है एक्सेस करने के लिए। सो मैं अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड फिल कर देता हूँ। सो ईमेल आईडी का पासवर्ड फिल करके मैंने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया फ्रेंड। नेक्स्ट पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे योर रिकवरी ईमेल ये लिखा हुआ योर रिकवरी ईमेल। अब यहाँ पे एग्जांपल भी दिया हुआ, यानी कि अपना ईमेल आईडी आप फिल कीजिए जो ईमेल आईडी आपको ऐड करना है। ईमेल आईडी इंटर करने के बाद फ्रेंड जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आपका ईमेल आईडी रिकवरी में ऐड हो जाएगा। आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसी प्रकार आपका यहाँ पे ईमेल आईडी रिकवरी में ऐड हो जाएगा फ्रेंड्स, राइट। वेरिफिकेशन कोड मांग रहा है, सो वेरीफाई करने के लिए आपको आपके ईमेल पर यहाँ पे सिक्स अंक का डिजिट कोड जाएगा, सिक्स अंक का ओटीपी जाएगा, वो आपको फिल करना है। मैं ओटीपी देख लेता हूँ फ्रेंड्स, ओटीपी देखने के बाद मैं फिल कर देता हूँ। ओटीपी आप यहाँ पे फिल करेंगे, उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये देखिए आपका रिकवरी ईमेल वेरीफाइड हो गया है और ये आपका ईमेल आईडी रिकवरी में ऐड हो चुका है फ्रेंड्स, राइट। आप इसको आप बैक कर दीजिए, एक दो बार आप बैक क्लिक, बैक पर क्लिक करेंगे, ये आपका यहाँ पे बैक हो जाएगा। अब ये देखिए ways we can verify it's you. अब इन दोनों ऑप्शन में recovery phone and recovery email में आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ऐड हो चुका है।
अब होगा क्या फ्रेंड्स, अगर आपका ये फ़ोन या फिर आप किसी लैपटॉप या डेस्कटॉप में अपने जीमेल अकाउंट को या गूगल अकाउंट को यूज़ करते हैं, अगर कोई भी दिक्कत हो जाती है सिस्टम के साथ में, फ़ोन के साथ में, सो आप उसको अगेन किसी अदर डिवाइस में, मोबाइल में, लैपटॉप या डेस्कटॉप में रिकवर कर सकते हो। आई होप आपको स्टेप बाय स्टेप मैं समझा पाया हूँ और आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी और आप अच्छे से रिकवरी में फ़ोन नंबर या फिर ईमेल आईडी आप ऐड कर सकते हो। प्लीज़ मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अपने जीमेल अकाउंट को सिक्योर रखने के लिए आप रिकवरी का यूज़ ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स।